नमस्कार, मैं हूं dr Surabhi Solanki और आप देख रहे हैं मेरा चैनल sehat surabhi. आज इस video में हम जानने वाले हैं कि homeopathic dawa अगर हम ले रहे हैं किसी बीमारी के लिए तो उसके साथ हमें किन-किन चीज़ों का parhej करना चाहिए, यानी कि क्या चीज़ें हमें साथ में नहीं लेनी चाहिए। ये जानना इसलिए ज़रूरी है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें अगर आप साथ में लेते हैं होम्योपैथिक treatment के तो दवा उतना असर नहीं कर पाती है। उन चीज़ों को अगर आप अवॉइड करते हैं, नहीं लेते हैं साथ में, तो दवा का जो एक्शन होता है वो और बेहतर होता है, जल्दी आपको रिजल्ट्स मिलते हैं और ज़्यादा आराम मिलता है। तो ये कौन सी चीज़ें हैं ये मैं बताने से पहले आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात पहले बता देना चाहती हूँ कि अगर आप होम्योपैथिक treatment ले रहे हैं तो एक गलती जो कई लोग करते हैं वो आप बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि उससे तो दवा बिल्कुल ही असर नहीं करेगी, मतलब ज़ीरो परसेंट असर करेगी। वो क्या गलती है? कुछ लोग होम्योपैथिक दवा को एलोपैथिक गोली की तरह पानी के साथ निगल लेते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो दवा का ज़ीरो परसेंट एक्शन होगा, मतलब बिल्कुल कोई भी एक्शन नहीं होगा। Homeopathy dawa को लेने का सही तरीका ये होता है कि आप उन गोलियों को जीभ में रख के टॉफ़ी की तरह चूस लें, उसके साथ आपको पानी से नहीं निगलना होता है। और अगर आप लिक्विड में दवा ले रहे हैं, डाइल्यूशन ले रहे हैं, तो आप उसको डायरेक्ट टंग पे अपने एक दो ड्रॉप्स डाल सकते हैं, उससे एक डोज हो जाती है। मदर टिंचर्स जब आप लेते हैं homeopathy के तो उसमें आपको डॉक्टर बताएंगे कि वो पानी में मिला के घोल के लेनी होती है, उसका एक अलग तरीका होता है। लेकिन जो डाइल्यूशंस होते हैं, जो ट्रांसपेरेंट कलरलेस लिक्विड होता है, वो लिक्विड फॉर्म में सीधे टंग पे जाएगा, और अगर गोलियों के फॉर्म में आप ले रहे हैं तो गोलियां आपको जीभ में रख के चूसनी पड़ेगी। मेरे साथ एक किस्सा हुआ था क्लिनिक में, एक पेशेंट को मैं बिल्कुल उनकी करेक्ट मेडिसिन दे रही थी जिस पे भी मुझे पूरा, पूरा कॉन्फिडेंस था कि ये दवा इनकी बिल्कुल सही है, लेकिन वो बार बार आके बोलती थी कि उनको इससे आराम नहीं हो रहा है। मैंने उनसे पूछा कि आप दवा को कैसे लेती हैं, उन्होंने कहा मैं पानी में लेके उसको निगल लेती हूँ, जैसे और गोलियां जो एलोपैथिक गोलियां ली जाती हैं। मैंने कहा अरे आप ऐसे लेंगी तो दवा तो बिल्कुल असर करेगी ही नहीं, इसी वजह से आपकी दवा असर नहीं कर रही है। आप homeopathic dawa को जीभ में रख के चूसिए और इस तरीके से इसको लिया जाता है। उन्होंने इसी तरीके से दवा को लिया और उन्हें काफ़ी आराम उसके बाद हो गया। तो ये गलती आप ज़रूर बिल्कुल ना कीजिएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि कौन सी चीज़ें हमें नहीं खानी चाहिए। देखिए, homeopathic dawa जो होती है उसका जो आ, काम करने का तरीका होता है वो एलोपैथिक दवा से डिफरेंट होता है। एलोपैथिक दवा जो, जो काम करती है वो आपके पेट में जाके वहाँ पे घुलती है, फिर आपके ब्लड के थ्रू आपके टारगेट ऑर्गन्स पे पहुँच के वो एक्शन करती है। Homeopathic dawa के काम करने का तरीका ये होता है कि आपकी जीभ में जो नर्व एंडिंग्स होती हैं उनको स्टिमुलेट करके ये दवा काम करती है, इसलिए दवा का आपकी जीभ के कॉन्टैक्ट में रहना थोड़ा ज़रूरी होता है।
अब कई चीज़ें ऐसी होती हैं, स्पेशली जो बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल या महक वाली चीज़ें होती हैं, वो कई बार आ, कई homeopathic मेडिसिन के एक्शन को एंटीडोट कर सकती हैं, जिसकी वजह से या तो वो दवा काम नहीं कर पाती है या फिर अगर करती भी है काम तो उतना आराम नहीं मिलता है जितना मिलना चाहिए। तो ये कौन सी कुछ चीज़ें हैं, चार पांच वो मैं आपको बता देती हूँ। पहली चीज़ तो है कच्चा प्याज। अगर आप कच्चा प्याज अवॉइड करेंगे जब आपका जब तक आपका होम्योपैथिक treatment चल रहा है तो बहुत अच्छा रहेगा। स्पेशली आपको ये तो बिल्कुल भी नहीं करना है कि आपने होम्योपैथिक दवा खाई और साथ में सलाद में या खाने के साथ कच्चा प्याज ले लिया, तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं करना है, इससे तो बिल्कुल ही एक्शन दवा का नहीं हो पाएगा। साथ ही ये भी अच्छा रहेगा कि अगर आप होम्योपैथिक treatment आपका चल रहा है तो आप कच्चा प्याज अवॉइड करें उतने टाइम तक। दूसरी चीज़, कच्चा लहसुन जो कई लोग लेते हैं। वैसे तो एक लहसुन बहुत अच्छी चीज़ है, आयुर्वेदा में भी इसका बहुत इंपॉर्टेंस बताई गई है और बिल्कुल अच्छी चीज़ है, लेकिन अगर आपको होम्योपैथिक treatment चल रहा है तो साथ में कच्चा प्याज, कच्चा लहसुन अगर आप ना लें तो ही बेटर होगा। तो बिल्कुल आप अवॉइड करिए कच्चा लहसुन, कई लोग लेते हैं, उसको आपको नहीं लेना है जब तक आपका treatment चल रहा है। अगली चीज़ जो आपको अवॉइड करनी है वो है कॉफ़ी। कॉफ़ी अगर आप पीते हैं तो कई बार होम्योपैथिक दवा का एक्शन एंटीडोट हो जाता है या वो उतना असर नहीं कर पाती है। आ, तो कॉफ़ी आपको बिल्कुल अवॉइड करनी है जब तक कि आपका होम्योपैथिक treatment चल रहा है। नेक्स्ट, स्ट्रॉन्ग टी। चाय की लत ऐसी होती है कि लोग छोड़ नहीं पाते हैं और जिनको रोज़ एक या दो कप चाय आ, का फिक्स टाइम होता है उस पर अगर नहीं लेते हैं तो बॉडी में थकान रहने लग जाती है और दिक्कत होती है, तो बिल्कुल एडिक्टेड हो जाते हैं चाय के लिए। लेकिन यहाँ मैं आपको, अगर बहुत ज़्यादा आपका एडिक्शन है तो मैं आपको हल्की चाय के लिए तो मना नहीं करूँगी, आ, लेना चाहें आप ले सकते हैं आ, कम पत्ती की चाय बना के, लेकिन स्ट्रॉन्ग जो कड़क चाय होती है वो बिल्कुल आप अवॉइड करिए, क्योंकि उसमें भी कैफीन होता ही है चाय में और ये दवा के एक्शन के साथ इंटरफियर कर सकता है, इसलिए चाय भी आपको ज़्यादा नहीं लेनी है अगर आपका होम्योपैथिक treatment चल रहा है। नेक्स्ट चीज़ जो आपको अवॉइड करनी है वो है टोबैको, यानी कि तंबाकू किसी भी फॉर्म में। तो क्योंकि टोबैको जो होता है वो तो आप जानते ही हैं, टंग पे, माउथ में उसका कैसा असर होता है। अगर आपका मुंह ऐसा रहेगा, टोबैको खाने वाला मुंह आपका रहेगा, तो उसमें आपकी होम्योपैथिक दवा कैसे काम करेगी, काम ही नहीं कर पाएगी। तो तंबाकू तो बिल्कुल भी आपको नहीं लेना है, अवॉइड करना है। पान वगैरह की अगर आपको आदत है तो बिल्कुल नहीं लेना है जब तक आपका treatment चल रहा है। अल्कोहल भी अगर आप अवॉइड करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। कई लोग हैबिचुअल हो जाते हैं, लेकिन अगर आप होम्योपैथिक treatment के साथ अल्कोहल नहीं लेंगे या सिगरेट स्मोकिंग छोड़ देंगे या बहुत कम कर देंगे, क्योंकि बहुत कम कर देंगे डॉक्टर्स मजबूरी में कहते हैं, क्योंकि कई लोग कहते हैं कि हमें इतनी हैबिट है हम छोड़ ही नहीं सकते। बेस्ट तो यही रहता है कि आप छोड़ दें, लेकिन आ, बहुत ज़्यादा कई लोग हैबिचुअल हो जाते हैं तो एकदम से नहीं छोड़ पाते, धीरे धीरे करके आप छोड़ सकते हैं, एफर्ट्स करके आप छोड़ सकते हैं। तो स्लोली स्लोली उसका आप जो कंटेंट आप लेते हैं उसको कम कर सकते हैं। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर होगा कि आपकी दवा जितना अच्छा असर कर पाती, अगर आप ये सब चीज़ें नहीं लेते उतना अच्छा असर नहीं कर पाएगी। तो ये चीज़ ज़रूर होती है। तो आज इस video में हमने जाना कि क्या-क्या चीज़ें ऐसी हैं खाने में जो कि आपको अवॉइड करनी चाहिए अगर आपका होम्योपैथिक treatment चल रहा है तो। और एक और इम्पॉर्टेंट टिप जो मैंने आपको दी कि आपको दवा पानी के साथ नहीं निगलनी है, आपको दवा जीभ में रख के चूसनी है। तो इन बातों का आपको ख्याल रखना है। बिल्कुल homeopathy आपके लिए बहुत अच्छा काम करेगी और बहुत अच्छा रिलीफ आपको प्रोवाइड करेगी। अगर ये video आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर इसे like ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को subscribe कीजिए। subscribe करने के साथ साथ वो जो नोटिफिकेशन बेल है ऑल के ऑप्शन के साथ, उसको भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले homeopathy से रिलेटेड यूज़फुल वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलते रहे और आपका कोई भी video मिस ना हो। इसके अलावा Instagram अगर आप यूज़ करते हैं तो Instagram पर भी मैं हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप वहाँ मुझे फॉलो करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं। हालांकि वहाँ पे मैं बेसिकली पिक्स वगैरह ही शेयर करती हूँ, कुछ ज़्यादा इसमें मेडिकल साइंस से रिलेटेड नहीं होता है वो, आ, लेकिन फिर भी अगर आप फॉलो करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।